इतने सारे सवाल सिर्फ time travel के बारे में लोग जानना चाहते हैं। सागर भाई, क्या time travel possible है? क्या समय में जाया जा सकता है आगे, समय में पीछे जाया जा सकता है? क्या फ्यूचर से कोई इंसान आया था? time travel हम कैसे कर सकते हैं, उसके बारे में आज मैं बात करने वाला हूं। तो ये बहुत सारे लोगों की रिक्वेस्ट है, क्लियर करते हैं इस चीज को आज। भैया आप कैसे जा सकते हो टाइम में पीछे और आगे जाके कैसे पता कर सकते हो कि आपकी शादी किससे होगी, इसके बारे में बात करने वाला भाई हम। हाँ तो भाई देखो, समय में सफर करना, time travel करना पॉसिबल, और हम सभी समय में सफर कर रहे हैं। कैसे भाई देखो, हमारा जो एक बर्थडे होता है, जो दूसरा बर्थडे होता है, उसमें हमें जो ट्रैवल करने में हमें एक साल लगता है। तो हम समय में साथ आगे बढ़ रहे हैं, हमारी उम्र हो रही है, समय पीछे जा रहा है, हम आगे समय के साथ चल रहे हैं, तो हम समय में सफर कर रहे हैं। सवाल यहां पर यह उठता है कि समय से आगे जा सकते हैं या समय से पीछे जा सकते हैं, तो यह भी पॉसिबल है। अभी जिस समय में हम चल रहे हैं उसमें हम क्या कहेंगे कि एक सेकंड पर सेकंड, वन सेकंड पर सेकंड के हिसाब से हमारा समय बीतता है। मतलब एक सेकंड में एक सेकंड ही बीतता है। क्या हो जब वो एक सेकंड में वो सेकंड कम हो जाए तो हम समय में स्लो चलने लगेंगे। और अल्बर्ट आइंस्टाइन ने करीब 100 साल पहले थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी निकाली थी और उन्होंने ये कहा था कि टाइम एंड स्पेस आपस में लिंक्ड है, टाइम और स्पेस आपस में लिंक्ड है और इनको ग्रेविटी कर्व कर सकती है। एक एक्सपेरिमेंट किया गया जिसमें यह बताया गया कि अगर कोई चीज लाइट की स्पीड से ज्यादा तेज चलती है तो उसके लिए समय धीरे हो जाता है, उसके लिए समय धीरे बीतता है। मतलब ये समय के चक्र को पीछे छोड़ा जा सकता है अगर आप लाइट की स्पीड से ज्यादा तेज चलते हैं, और ये समय का डिफरेंस बहुत ज्यादा होगा। इसको एक्सपेरिमेंट करने के लिए दो घड़ियां ली गईं। एक घड़ी को एक एरोप्लेन में रखा गया और जहां पृथ्वी हमारी घूमती है उसी डायरेक्शन में उस एरोप्लेन को पूरी सुपर स्पीड से चलाया गया और उसमें वो घड़ी थी। एक घड़ी को अर्थ पे रखा गया, पृथ्वी की सतह पर रखा गया। आप मानेंगे नहीं, जिस एरोप्लेन, जो एरोप्लेन था, जो घड़ी रखी थी उसमें, उसमें घड़ी धीरे चली और वो जो नीचे धरती पे रखी थी घड़ी वो अपना नॉर्मल स्पीड से चलती रही। जब उन दोनों घड़ी को मिलाया गया तो जो एरोप्लेन वाली घड़ी थी वो कुछ सेकंड, कुछ मिनट पीछे थी। That means कि अगर हम स्पीड में चलते रहें तो हमारे लिए समय धीरे हो जाता है। ये चीज होती है। मतलब समय को पीछे छोड़ा जा सकता है, समय में सफर किया जा सकता है, लेकिन हमारे पास ऐसी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है जिससे हम स्पीड, लाइट की स्पीड से तेज चल सकें या इतना तेज ट्रैवल कर सकें कि हम समय को भी पीछे छोड़ दें, क्योंकि स्पेस और टाइम लिंक्ड है।
तो जी हाँ, समय में सफर होता है। एक इंटरेस्टिंग चीज और बताता हूं जो कि हम रोज देखते हैं। जीपीएस सैटेलाइट के बारे में पता है आपको? जो जीपीएस की सैटेलाइट है वो भी हमारे अर्थ को रिवॉल्व करती है। सो प्रैक्टिकली देखा जाए तो उसमें जो घड़ियां लगी हैं वो भी पीछे हो जानी चाहिए, क्योंकि वो स्पीड में चल रही है तो उसके लिए समय धीरे हो, धीरे हो जाना चाहिए। और ये वाकई में होता है। जो जीपीएस सैटेलाइट्स होती है उनके अंदर जो घड़ी लगी होती है वो वक्त के साथ साथ स्लो हो जाती है, धीरे हो जाती है, उसके लिए समय धीरे बीतता है। लेकिन साइंटिस्ट कैलकुलेशन करके और अलग-अलग कैलकुलेशन से उस घड़ी को करेक्ट करते हैं। अगर वो घड़ी करेक्ट नहीं होगी, ऐसे ही पीछे होती रहेगी, क्योंकि वो आगे बहुत स्पीड से बढ़, मतलब ऐसे रिवॉल्व कर रही है। तो भाई जो जीपीएस सैटेलाइट से जो भी हमें सिग्नल मिलते हैं, हमारा जो गूगल मैप्स काम करता है, वो सारी चीज़ें ठीक से काम नहीं करेंगी, क्योंकि समय की अदला बदली होती रहेगी। वहाँ पर समय हमेशा धीरे होता रहेगा, हमारे यहाँ तो सही चलता रहेगा, तो वो मैच नहीं करेंगे, सिंक्रोनाइजेशन नहीं हो पाएगी और सिस्टम ठीक से काम नहीं करेंगे। तो साइंटिस्ट ने ऐसा फॉर्मूला बनाया हुआ है कि उन क्लॉक को हमारी जो क्लॉक है उनसे मैच करके वो अच्छे तरीके से काम करती हैं। तो आपको बता दिया मैंने कि अब एक और चीज़ बताता हूं मैं कि अगर हम लाइट की स्पीड से ज़्यादा कहीं पर ट्रैवल करते हैं, बाहर जाते हैं, स्पेस में जाते हैं, और कोई इंसान यहां रहता है, तो जो इंसान जाएगा ना ऊपर स्पीड से, उसके लिए समय धीरे बीतेगा, उसकी उम्र इतनी नहीं होगी। लेकिन जो पृथ्वी वाले लोग हैं, जब वो वापस आएगा तो वो सब बूढ़े हो चुके होंगे और उसके लिए समय बहुत कम बीतेगा। लेकिन चैलेंज ये है कि क्या लाइट की स्पीड से भी ज्यादा स्पीड हम अचीव कर सकते हैं? जिस दिन हम कर पाएंगे तो हम समय को पीछे छोड़ सकते हैं और शायद वहीं से द्वार खुल जाए समय में आगे जाना या पीछे जाना। अभी की टेक्नोलॉजी से हम ऐसा अचीव नहीं कर सकते, लेकिन हमें पता है कि अगर हम समय में सफर कर पाएंगे तो किस तरीके से कर पाएंगे, हमें क्या चीज चाहिए। तो मैंने आपको बता दिया कि समय में सफर कैसे किया जा सकता है। समय में हम सभी सफर कर रहे हैं, लेकिन चैलेंज ये है कि क्या समय में पीछे या समय के आगे सफर किया जा सकता है या नहीं। इसमें बहुत सारे और चैलेंजेस हैं जो मिले हुए हैं। आने वाला वक्त बताएगा कि क्या हम समय में सफर कर पाएंगे। लेकिन आज की टेक्नोलॉजी से हम भविष्य में सौ साल आगे या सौ साल पीछे नहीं जा सकते। I hope आपको आंसर मिल गया होगा कि time travel की रियलिटी क्या है। जी हाँ, time travel possible है, time travel होता है, लेकिन उस हद तक नहीं होता है जैसे आप फिल्मों में देखते हैं। और कौन सी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी काम करती है वो मैंने आपको बता दिया। अब एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि दो तरीके की सैटेलाइट्स होती हैं। कुछ सैटेलाइट अर्थ के थोड़ा पास होती हैं, कुछ सैटेलाइट्स अर्थ से थोड़ा ज्यादा दूर होती हैं। जैसे कोई बहुत पास है, थोड़ा उससे दूर है। जो पास वाली जो सैटेलाइट होती है उनके लिए समय धीरे हो जाता है जब वो उनमें जो घड़ियां लगी होती हैं, लेकिन जो सैटेलाइट थोड़ी ज्यादा दूर होती है उनके लिए समय फास्ट हो जाता है। तो इससे पता चलता है कि जो अर्थ की ग्रेविटी है, ग्रेविटी भी इस time travel को या इस चीज को अफेक्ट करती है, वो समय को मोड़ देती है। जी हाँ, ग्रेविटी समय को मोड़ देती है। ये भी चीज अल्बर्ट आइंस्टाइन ने निकाली थी। तो मैंने आपको बता दी ये सारी चीजें, अब आपको समझ में आ गया होगा। और ज्यादा जानना चाहते हो आप गूगल पर सर्च कर सकते हो, सारे आर्टिकल्स हैं, आपको बता देंगे। ये सच्चाई है, मैं सच बोल रहा हूं। Time travel is possible.
लेकिन कुछ चैलेंजेस हैं जो हम कंप्लीट नहीं कर सकते। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल HacKING COURSES हैं जो कि हिंदी भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। आप सीख सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, उससे आप मेरे साथ जुड़े रहेंगे। जब भी वीडियो डालूंगा नोटिफिकेशन मिल जाएगा। मुझे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.